अगर आप एक यूटूबर हैं, तो आपको अच्छे कंटेंट के साथ अच्छा थम्नेल अपने वीडियो में लगाने की जरूवत है तो आपको ये वीडियो पूरा देखना है, इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई दोसरा वीडियो देखने की जरूवत नहीं है पॉंटो अप्लिकेशन डाउनलोड कर लेना है, यह मेरे फोन में पहले से इंस्टॉल है, इस वज़े से मैं इसको सिधे ओपन कर लूँगा, इस अप्लिकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इसमें कुछ पर्मिशन्स आपको देनी होगी, आप इ इमेजिस लिखा हुआ है, प्लैन इमेजिस लिखा हुआ है, इसके बाब प्रोजेक्ट लिखा हुआ है, बीच में आप प्लैन इमेजिस पर क्लिक करेंगे, इसमें आपको कुछ पेपर मिल जाएंगे, जो पेपर आपको सेलेक्ट करना है, वो आप कर सकते हैं, जैसे मुझ कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा सबसे उपर आप देख रहे हैं इसमें आपको साइज फिल करना है इसके बाद सबसे उपर आप कस्टम पर क्लिक करेंगे आपको इसमें साइज डालना है 1280 एंड हाइट आपको डालनी है 720 यह डालने के बाद आप डन कर देंग डन करने के बाद आप नीचे देख रहे होंगे इसमें आपको कलर फिल करना है तो आप कलर सेलेट कर लेंगे जो भी आपको पसंद है जैसे मैं एलो कलर चूस करूंगा इसके बाद आप नीचे देख रहे होंगे आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे इसके बाद यूज पर क् पैन का सिंबल बना हुआ है उस पर आप क्लिक करेंगे इसमें मैंने यूटूब लिख दिया है इसके बाद अगर मैं अपना फोन चेज्ट करना चाहता हूं तो आप इस फोन पर क्लिक करेंगे इसमें बहुत सारे आपशन मिल जाएंगे जैसे मैं यहाला सब्सकार करूँगा इसके बाद done आप कर देंगे अब ये मेरा लिख के आ गया है इसमें आप अगर अपना color chain करना चाहते हैं तो आप style पे click करेंगे इसमें आपको जो color चाहिए वो आप select कर सकते हैं जैसे मैं red select करूँगा इसके बाद कुछ ऐसा दिखने लगेगा color choose करने के बाद सबसे उपर आप देख रहे होँगे डन पे आप click करेंगे इसमें अगर आप कुछ और लिखना चाहते हैं तो आप फिर से आप click करेंगे सबसे उपर अगर आप Hindi में लिखना चाहते हैं तो Hindi में लिख सकते हैं यहाँ से अपना keypad chain करके अगर आप English में लिखना चाहते हैं तो English में लिख सकते हैं जैसे कि मैंने वीडियो लिख दिया है इसके बाद आप इस पे done कर देंगे done करने के बाद इसी पे ये paste हो जाता है तो आपको इसे नीचे गिसका लेना है इसके बाद आप इसका color अगर chain करना चाहते हैं तो आप इसका color chain कर सकते हैं मैं आप इसी पे click करेंगे फिर से style पे click करेंगे जैसे मुझे ये blue color का चाहिए तो मैं blue पे select करूंगा इसके बाद आप done कर देंगे अगर आप इसका size बढ़ा करना चाहते हैं तो आप Size पे क्लिक करेंगे इसके बाद आप इसका Size कुछ इस तरह से बड़ा कर सकते हैं इसके बाद आप जहां इसको Set करना चाहते हैं कर लीजे, इसमें अगर आप कुछ और लिखना चाहते हैं तो फिर से आपको वही process करना होगा कुछ इस तरह से आप लेख सकते हैं अगर आप इसमें कोई image एड़ करना चाहते हैं तो आप सबसे उपर three dot पे क्लिक करेंगे इसमें आपको add image option मिल जाएगा इस पे आप क्लिक करेंगे आपकी gallery खुल जाएगी इसके बाद जो आपको image select करनी है वो आप select करने के बाद आप corner में देख रहे होंगे चोटी सी image आगई है आप उसको बड़ा भी कर सकते हैं उस image पे आप क्लिक करेंगे तो आपको कुछ option मिल जाएगे जैसे कि मुझे इसका size बड़ा करना है तो कुछ इस तरह से इसका size बड़ा या चोटा कर सकते हैं इसमें आपको जहां भी उसको set करना है आप उसको set कर देंगे इसमें आप मुझे pen वाले symbol पे क्लिक करूंगा इसमें 2022 लिखना चाहिए रहा हूँ वो लिखने के बाद मैं font पे क्लिक करूंगा इसमें बहुत सारे font आ जाएंगे मुझे ये वाला font चाहिए ये select करने के बाद इसके बाद आप done कर देंगे आप देख रहे होंगे फिर ये corner में आ गया है इसको आप जहां set करना चाहते हैं वो set कर सकते हैं जैसे मैं इसको corner में set करना चाह रहा हूँ तो मैंने इसको corner में set कर दिया है कुछ इस तरीके से इसमें आप अगर कोई और photo add करना चाहते हैं तो वही सारा process आपको फिर से करना होगा फिर आप three dot पे click करेंगे इसके बाद add image में जाएंगे जैसे कि मुझे ये वाली photo select करनी है तो मैं इस पे फिर click करूँगा ये photo फिर corner में आगी है इसको आप जहाँ पे set करना चाहते हैं वहाँ set कर देंगे कुछ इस तरीके से जहाँ भी इसको आप set करना चाहते हैं वहाँ set कर सकते हैं जैसे कि आप यहाँ corner में करना चाहते हैं में कर दीजे कुछ इस तरीके से अगर आप हो किसी भी चीज का कलर चेन करना चाहते हैं जैसे माली जी आपको youtube का कलर चेन करना है तो आपको YouTube क्लिक करना है इसमें आप style पर कलिक करेंगे हुझे इसके बाद जो जिसे Black चाहिए मुझे तो मैंने ब्लैक पर select किया इसके बाद आप सबसे उपर देख रहे होंगे done पर click करेंगे जैसे ही आप done पर click करेंगे आपका जो YouTube लिखा हुआ है वो black color का हो जाएगा तो कुछ इस तरह से आप change कर सकते हैं आपको ये basis ध्यान रखना है इसमें कि कोई भी लेटर या फिर कोई भी photo इस background से बाहर नहीं होनी चाहिए तो कुछ इस तरह से आप अपने वीडियो के लिए thumbnail बना सकते हैं अगर आप इसको download करना चाहते हैं तो सबसे उपर आप शो हो रहा होगा download option इसमें आप click करेंगे जैसे ही आप click करेंगे save के लिए दो option आ जाएंगे save image as jpeg, save image as png तो आपको सबसे उपर save image as jpeg में select करके save पे click कर देना है आपका thumbnail download हो गया है आप इसको ok कर देंगे thumbnail download हो गया है आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया है वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद